दोस्तों आज की स्टूडियो में हम जानेंगे टेक्जिम इंजेक्शन के बारे में इसको किस कंडिशन में यूज करते हैं और क्या इसके साइड इफ्रेक्ट होते हैं और किस कंडिशन में इस इंजेक्शन का यूज करना चाहिए तो चलिए हम बात कर लेते हैं इस इंजेक् इस इंजेक्शन को जो हम यूज करना चाहिए आईएम और आईवी दोनर रोट से इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं और अब हम टेक्जिम इंजेक्शन के प्राइस की बात कर लेते हैं यह आपको 30 रुपे में किसी भी मेडिकल इस्टोर पर आसानी से मिल जाएगा और आप जब भी इस इंजेक्शन को खरीदे तो इसकी एक्सपारी डेट से कर ले अब हम बात कर लेते हैं इसके कुछ यूज की तो इसको किस किस कंडिशन में हम यूज करते हैं जैसे थ्रोट इंफेक्शन होना, येर इंफेक्शन होना, नोज इंफेक्शन होना, बार बच्छी को का आना, टाइफाइड बगएरा हो जाना, मिलेरिया हो जाना, आतों में इंफेक्शन हो जाना, बार बार बुखार का आना, इन सभी कंडिसन में हम इस इंजेक्शन का यू इसके बार बार ब्रूखार आना तो ने इंफ्ट्सेल होना तो उस कंडिसिन में भी टेक्जिम इंजक्षिन का बहुत यच्छा है रिजर देख़ा रहा यह तिसके कुछ यूजेस की अब बात कर लेता हम इसके एक कुछ इसके कुछ डोस की तो इसको जो लेना का सही तरीका क है 15 साल तक के बच्चों को सुबह साम पांच सेंग दे सकते हैं आई वी रोड से और आब हम बात कर लेते हैं और आपको कुछ इसके इंजेक्शन के इसने को निकनों को मिल सकते हैं जैसे जैसे वर मीटिंग का आना चक्कर वगेर आना कि चक्कर वगेरा आना पैट में दर्द होना ये इसके कुछ साइड इफेक्ट आपको देखनों के मिल सकते हैं ये ती कुछ जानकारी टेक्जिम इंजेक्शन के